जय हिंद, वंदे मातरम। आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है Success World MCQ चैनल पर। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में बिहार मध्य निषेध सिपाही के लिए साइंस के 60 अति महत्वपूर्ण प्रश्नों को लेकर आए हैं। तो सेशन आप लोगों के लिए इम्पोर्टेंट होने वाला है, सेशन में एंड तक बने रहे। तो जल्दी जल्दी से आप सभी लाइव में जुड़ जाइए। सभी को गुड इवनिंग, गुड इवनिंग। तो चलिए आज के सेशन को स्टार्ट करते हैं। तो सेशन का पहला प्रश्न है, निम्न तत्व में से किसमें न्यूट्रॉन नहीं होता है? आप लोगों को लाइव चैट का ऑप्शन दिया गया है, अगर किसी भी प्रश्न का आंसर आता है तो आप लोग लाइव चैट में अपना अपना आंसर जरूर करेंगे। तो देखिए, प्रश्न पूछा जा रहा है कि निम्न तत्व में से किसमें न्यूट्रॉन नहीं होता है? तो सही जवाब है हाइड्रोजन। देखिए, हाइड्रोजन के तीन समस्थानिक होते हैं। पहला है प्रोटियम, जिसमें एक भी न्यूट्रॉन नहीं पाया जाता है। दूसरा है ड्यूट्रियम, जिसमें एक न्यूट्रॉन होता है। और तीसरा समस्थानिक है ट्राइटियम, जिसमें दो न्यूट्रॉन पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं, एंगस्ट्रॉम किसकी इकाई है? चलिए आंसर करते जाएंगे। एंगस्ट्रॉम किसकी इकाई है? तो देखिए, इस प्रश्न का सही जवाब हो जाएगा फर्स्ट ऑप्शन, तरंग दैर्ध्य की। एंगस्ट्रॉम जो है ये तरंग दैर्ध्य की इकाई है और एक एंगस्ट्रॉम बराबर क्या होता है? तो 10 पर पावर माइनस दस मीटर होता है, ध्यान रखना है। और फ्रेंड्स, आप लोगों को आज के सेशन के पीडीएफ पर ध्यान नहीं देना है, क्योंकि आज के पीडीएफ में जो क्वेश्चन है उसके स्पेलिंग थोड़े से गलत टाइप हुआ है, इसलिए आप लोग सिर्फ क्वेश्चंस को देखिए और समझ कर आंसर कीजिए। तीसरा प्रश्न को देखते हैं, आवृत्ति को मापा जाता है, किसमें मापा जाता है? चलिए आंसर बताएंगे। तो देखिए, आप सभी जानते हैं आवृत्ति को मापा जाता है हर्ट्ज में। तो फर्स्ट ऑप्शन हमारा बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, घड़ी में प्रयोग होने वाले क्वार्ट्ज क्रिस्टल होते हैं। देखिए, जितने भी हिंदी के प्रश्न हैं हम उसको सही से पढ़ देते हैं, आप लोग आंसर करते जाइए। घड़ी में प्रयोग होने वाले क्वार्ट्ज क्रिस्टल होते हैं। तो देखिए, ये होते हैं किसके होते हैं? तो सिलिकॉन डाइऑक्साइड के होते हैं। बी ऑप्शन हमारा बिल्कुल सही जवाब है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, हर्ट्ज में क्या मापा जाता है? चलिए आंसर करते जाएंगे, सोच समझ के आंसर करना है। हर्ट्ज में क्या मापा जाता है? तो देखिए, इसका सही जवाब जो ही बच्चे फर्स्ट ऑप्शन दे रहे हैं बिल्कुल सही जवाब है, हर्ट्ज में आवृत्ति को मापा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, एक परमाणु के केंद्र का धन आवेशित हिस्सा जो है क्या कहलाता है? प्रोटॉन, न्यूट्रॉन, इलेक्ट्रॉन या फिर ऑप्शन डी में देख सकते हैं यहाँ पे है न्यूक्लियस। और देखिए, इस प्रश्न का आंसर जो है आप लोगों को नीचे कमेंट बॉक्स में देना है। देखते हैं कितने बच्चे आंसर कर पाते हैं। प्रश्न है कि एक परमाणु के केंद्र का धनावेशित जो हिस्सा होता है वो क्या कहलाता है?
देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक ठोस के सीधे गैस में परिवर्तन को क्या कहा जाता है? देखिए ये ऊर्ध्वापतन, संघनन, वाष्पन या उबलना। चलिए आंसर करते जाएंगे, हम सभी क्वेश्चंस और उनके ऑप्शंस को पढ़ देते हैं। तो देखिए इसका सही जवाब जो ही बच्चे फर्स्ट ऑप्शन दे रहे हैं बिल्कुल सही जवाब है, ऊर्ध्वपातन कहलाता है एक ठोस के सीधे गैस में परिवर्तन को। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, कॉस्मिक किरणें हैं, आवेशित कण है, अनावेशित कण है, आवेशित तथा अनावेशित दोनों हो सकती है या कोई नहीं। तो देखिए कॉस्मिक किरणें जो है ये आवेशित कण है। फर्स्ट ऑप्शन हमारा बिल्कुल सही जवाब है। प्रत्येक स्टूडेंट को नीचे लाइव चैट में आंसर करते जाना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टू जी स्पेक्ट्रम में अक्षर जो जी है ये किस शब्द के लिए प्रयुक्त हुआ है? ग्लोबल के लिए, गवर्नमेंट के लिए, जनरेशन के लिए या फिर डी गूगल के लिए। तो देखिए टू जी स्पेक्ट्रम में जो अक्षर जी है ये प्रयोग हुआ है जनरेशन के लिए, तो सी ऑप्शन हमारा बिल्कुल सही जवाब है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, रडार का आविष्कारक कौन था? रॉबर्ट वॉटसन, ऑप्शन बी देख सकते हैं फ्लेमिंग है, बुश वॉल है और ऑस्टिन है। तो प्रश्न हमारा क्या है कि रडार का आविष्कारक कौन था? तो इसका सही जवाब फर्स्ट ऑप्शन हो जाएगा रॉबर्ट वॉटसन जो है रडार के आविष्कारक थे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, विद्युत शक्ति की इकाई क्या है? एम्पियर, वोल्ट, कूलॉम्ब या फिर डी what है। चलिए आंसर करते जाएंगे। तो देखिए विद्युत शक्ति की इकाई जो है क्या है, आप सभी जानते हैं वाट होता है। विद्युत शक्ति यानी कि पावर बराबर क्या होता है, डब्ल्यू अपॉन टी होता है, यानी कि कार्य बटे समय होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सौर विकिरण निम्न में से किस परास में दिखता है? यहाँ पे किस होगा, किस परास में दिखता है सौर विकिरण? तो देखिए एनसीईआरटी के हिसाब से सौर विकिरण जो है ये 400 से 700 नैनोमीटर के परास में दिखता है। बी ऑप्शन हमारा बिल्कुल सही जवाब है। नेक्स्ट क्वेश्चन, आर्द्रता किस उपकरण से मापी जाती है? इस तरह से आर्द्रता होगा। चलिए आंसर करेंगे, आर्द्रता किस उपकरण से मापी जाती है, इंपॉर्टेंट प्रश्न है। तो देखिए आर्द्रता जो है ये हाइग्रोमीटर से मापी जाती है। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? हाइग्रोमीटर देखिए एक भी ऑप्शन में नहीं है, यहाँ पे सही कर लेंगे, इस तरह से होगा हाइग्रोमीटर, ध्यान रखना है। आर्द्रता जो है हाइग्रोमीटर से मापी जाती है, ध्यान रखना है। लैक्टोमीटर जो है ये दूध की शुद्धता मापी जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, दाब की इकाई क्या है? न्यूटन वर्ग मीटर, न्यूटन मीटर, न्यूटन या फिर दी न्यूटन प्रति मीटर।
तो देखिए दाब बराबर होता क्या है, तो दाब बराबर होता है, यहाँ पे लिख देते हैं बल बटे क्षेत्रफल होता है। देखिए बल का होता है न्यूटन और क्षेत्रफल का होता है मीटर स्क्वायर, यानी कि न्यूटन वर्ग मीटर होगा। तो ये हो जाएगा न्यूटन प्रति वर्ग मीटर दाब की इकाई, याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से कौन सी अदिश राशि है? चलिए आंसर करेंगे, बल, दाब, वेग या फिर डी त्वरण। तो देखिए इनमें से जो अदिश राशि है वो दाब हो जाएगा, ये अदिश राशि के उदाहरण है। बाकी बल, वेग, त्वरण, विस्थापन ये सभी सदिश राशि के उदाहरण है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से किस राशि का मात्रक नहीं होता है? प्रश्न को फिर से सुनिए, निम्नलिखित में से किस राशि का मात्रक नहीं होता है? यहाँ पे देखिए प्रतिबल लिखा गया है, इस तरह से होगा, लिख देते हैं ये प्रतिबल है और ऑप्शन बी बल है, ये विकृति है, विकृति इस तरह से होता है, याद रखना है, सॉरी विकृति को इस तरह से लिखा जाता है और ये दाब है। तो आपको बताना है कि इनमें से किस राशि का मात्रक नहीं होता है। तो देखिए इसका राइट आंसर सी हो जाएगा, विकृति का कोई मात्रक नहीं होता है, ये डायमेंशन लेस होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, सही कथन को चुनिए। फर्स्ट ऑप्शन है कि लाल प्रकाश का तरंगदैर्ध्य जो है ये बैंगनी प्रकाश से कम होता है। बी ऑप्शन है लाल प्रकाश का तरंगदैर्ध्य बैंगनी प्रकाश से ज़्यादा है, बैंगनी प्रकाश का तरंगदैर्ध्य हरे प्रकाश से ज़्यादा है और डी में है बैंगनी प्रकाश का तरंगदैर्ध्य पीले प्रकाश से ज़्यादा है। तो देखिए इसका सही जवाब जो होगा लाल प्रकाश का तरंगदैर्ध्य जो है बैंगनी प्रकाश से ज़्यादा होता है। तो देखिए किसमें दिया गया है, ऑप्शन बी में दिया गया है लाल प्रकाश का तरंगदैर्ध्य बैंगनी प्रकाश से ज़्यादा है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, सर सी वी रमन को भौतिकी का नोबेल पुरस्कार प्राप्त हुआ था, किस वर्ष प्राप्त हुआ था? तो देखिए इन्हें प्राप्त हुआ था सन 1930 ईस्वी में। बी ऑप्शन हमारा बिल्कुल सही जवाब है। नेक्स्ट क्वेश्चन, टेलीस्कोप की खोज किस वैज्ञानिक ने की थी? Newton, James Watt, Humphry Davy या गैलीलियो ने? तो देखिए बहुत ही सिंपल प्रश्न है, टेलीस्कोप की खोज जो है ये गैलीलियो ने किया था। तो डी ऑप्शन हमारा बिल्कुल सही जवाब है। नेक्स्ट क्वेश्चन, इस सदी की शुरुआत में हवाई जहाज का आविष्कार किसने किया था? तो देखिए इसका सही जवाब जो ही बच्चे फर्स्ट ऑप्शन दे रहे हैं बिल्कुल सही जवाब है, राइट ब्रदर्स हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक माइक्रोन बराबर होता है, सभी ऑप्शंस को देख लीजिए। चलिए आंसर करेंगे, एक माइक्रोन बराबर होता है। तो देखिए एक माइक्रोन बराबर होता है जीरो दशमलव जीरो जीरो एक मिलीमीटर होता है। अगर इसको डिवाइड करेंगे, दशमलव को हटाएंगे तो एक बट्टे कितना हो जाएगा, एक हज़ार मिलीमीटर होगा। तो देखिए किस ऑप्शन में एक बट्टे एक हज़ार, तो ऑप्शन सी में दिया गया है एक बट्टे एक हज़ार मिलीमीटर।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, 40 डिग्री सेल्सियस का फ़ारेनहाइट स्केल में मान क्या होगा? तो देखिए इसको निकालने के लिए एक फार्मूला होता है, यहाँ पे लिख देते हैं, आप लोग फार्मूला को याद कर लीजिएगा। होता है F बराबर नाइन सी बटे पाँच प्लस बत्तीस होता है, ठीक है। अब हमको देखिए 40 डिग्री सेल्सियस यानी कि सी का मान 40 दिया गया है, यहाँ पे सी के जगह पर हमको 40 रखना है। तो देखिए 9 गुना चालीस बटे पाँच और प्लस बत्तीस हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए पाँच से चालीस को काटेंगे आठ बार में, तो आठ गुना नौ करेंगे बहत्तर, बहत्तर प्लस बत्तीस को जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा, ये निकल कर आएगा 104 डिग्री फ़ारेनहाइट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्रोमेटोग्राफी की तकनीक का प्रयोग होता है। चलिए आंसर करेंगे, रंगीन पदार्थों की पहचान करने में, पदार्थों की संरचना निर्धारण में, रंगीन पदार्थों के प्रभावी आसवन में, या एक मिश्रण से पदार्थों को अलग करने में। तो देखिए इसका सही जवाब ऑप्शन चला जाएगा किसके साथ, एक मिश्रण से पदार्थों को अलग करने में क्रोमेटोग्राफी की तकनीक का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, लोलक की कालावधि किस पर निर्भर करती है? आप देख सकते हैं इस पीडीएफ में जितने भी हिंदी के वर्ड लिखे गए सारे टाइपिंग एरर है, तो आपको ध्यान इस पर नहीं देना है। तो देखिए लोलक की कालावधि जो है ये लंबाई के ऊपर निर्भर करती है, आप सभी जानते हैं। बी ऑप्शन बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, बल गुणनफल है। चलिए आंसर बताएंगे, बल किसका गुणनफल है। और देखिए कल से पीडीएफ आपको सही मिलेगा, सही रूप से दिया जाएगा, सिर्फ आज भर के लिए ही ऐसा टाइपिंग हुआ है। तो देखिए बल गुणनफल है, किसका गुणनफल है, तो ये द्रव्यमान और त्वरण का गुणनफल है। बी ऑप्शन बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। बल का एसआई मात्रक क्या होता है, न्यूटन होता है। बल यानी कि फोर्स बराबर होता है एम इंटू ए यानी कि मास इंटू एक्सेलरेशन होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, त्वरण ज्ञात करने का सही सूत्र क्या है? तो देखिए इसका सूत्र क्या होता है, v बराबर, यहाँ पे लिखते हैं इसका बेसिक जो फॉर्मूला होता है v बराबर u प्लस ए टी होता है। तो हमको यहाँ से त्वरण यानी a का मान ज्ञात करना है। तो देखिए v माइनस यू बराबर क्या हो जाएगा, ए टी हो जाएगा। अब देखिए v माइनस यू बटे टी बराबर a। तो देखिए किस ऑप्शन में है a बराबर v माइनस यू बटे टी, तो देखिए ये मिल रहा है आपको ऑप्शन ए में। तो फर्स्ट ऑप्शन हमारा बिल्कुल सही जवाब है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से कौन सी राशि सदिश नहीं है? विस्थापन, वेग, बल या आयतन। तो देखिए इन चारों ऑप्शन में से जो सदिश नहीं है, आयतन जो है ये सदिश नहीं है, ये अदिश के उदाहरण है।
नेक्स्ट क्वेश्चन, पदार्थ के संवेग और वेग के अनुपात में कौन सी भौतिक राशि प्राप्त की जाती है? तो देखिए पदार्थ का संवेग क्या होता है, m इंटू we होता है, और वेग का अनुपात बोल रहा है तो v से v काटेंगे तो m निकल के आ गया, यानी कि द्रव्यमान प्राप्त होगा। सी ऑप्शन बिल्कुल सही जवाब है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, एक पिकोग्राम बराबर होता है। तो देखिए एक पिकोग्राम बराबर दस पर पावर माइनस बारह ग्राम के बराबर होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, आप एक लिफ्ट में खड़े हैं, लिफ्ट के फर्श पर आपके भार द्वारा लग रहा बल क्या होगा? चलिए आंसर बताएंगे। तो देखिए इस प्रश्न का सही जवाब हो जाएगा लिफ्ट के 9.8 मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर के त्वरण से नीचे आते समय क्या हो जाएगा, शून्य हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, वायु में ध्वनि तरंगे होती है, तिरछी, अनुदैर्ध्य, विद्युत चुंबकीय या ध्रुवीकृत। तो देखिए वायु में ध्वनि तरंगे जो है ये अनुदैर्ध्य प्रकृति की होती है। बी ऑप्शन सही जवाब है। नेक्स्ट क्वेश्चन, विद्युत शक्ति की इकाई है एम्पियर, वोल्ट, कूलॉम या वाट। तो देखिए हमने बताया था विद्युत शक्ति की इकाई वाट है। डी ऑप्शन बिल्कुल सही जवाब है। नेक्स्ट क्वेश्चन, टरबाइन एवं डायनेमो से बिजली प्राप्त करने में किस ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करते हैं? रासायनिक ऊर्जा, सौर ऊर्जा, मैकेनिकल ऊर्जा या फिर डी मैग्नेटिक ऊर्जा। तो देखिए इसमें जो है मैकेनिकल ऊर्जा का विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करते हैं। सी ऑप्शन बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 100 वाट का बिजली बल्ब यदि 10 घंटे जले तो बिजली का खर्च होगा कितना होगा? तो देखिए इसको कैसे निकालते हैं, 100 वाट का बिजली बल्ब है, 10 घंटा जल रहा है और इसको हम डिवाइड 1000 से कर देंगे। अगर यहाँ दिन रहता तो उससे भी मल्टीप्लाई कर देते। अब देखिए 3 से 3 जीरो कट जाएगा, एक इकाई बचेगा यानी कि एक यूनिट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, एक सामान्य शुष्क सेल में विद्युत अपघट्य होता है, जस्ता, सल्फ्यूरिक अम्ल, अमोनियम क्लोराइड या मैग्नीज डाइऑक्साइड। तो देखिए इस प्रश्न को हमने क्लास में बहुत बार कराया है, आप लोग आंसर कीजिए कमेंट बॉक्स में इसका। नेक्स्ट क्वेश्चन, डायनेमो क्या करता है? चलिए आंसर बताएंगे। तो देखिए डायनेमो क्या करता है, ये यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विद्युत मोटर में क्या होता है? तो देखिए विद्युत मोटर में विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में बदला जाता है। सी ऑप्शन बिल्कुल सही जवाब है। नेक्स्ट क्वेश्चन, विद्युत धारा मापने में किस उपकरण का प्रयोग किया जाता है?
तो देखिए विद्युत धारा निम्न में से किस उपकरण से मापा जाता है? आप सभी जानते हैं ए मीटर से मापा जाता है। तो देखिए ऑप्शन में नहीं दिया गया है, इसका राइट आंसर क्या होगा, यहाँ पे लिख देते हैं ए मीटर से। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, प्रकाश में सात रंग होते हैं, रंगों को अलग अलग करने का क्या तरीका है? तो देखिए रंगों को अलग अलग करने का तरीका है, एक प्रिज्म में से रंगों को अलग अलग किया जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि किसी ऐनक के लेंसों की शक्ति प्लस दो डायोप्टर है तो इसकी फोकस दूरी क्या होगी? तो देखिए इसको निकालने बताए थे, P बराबर होता है वन बाय एफ और F जो होता है ये हमेशा मीटर में होता है। तो देखिए पावर दो दिया गया है, इसको वन बाय एफ करेंगे तो F बराबर कितना हो जाएगा, हाफ हो जाएगा, यानी कि जीरो पॉइंट फाइव मीटर हो जाएगा। तो देखिए ऑप्शन में सभी सेंटीमीटर में है तो जीरो पॉइंट फाइव मीटर है, इसको एक सौ से मल्टीप्लाई कीजिए, पचास सेंटीमीटर राइट आंसर होगा। चुंबकीय सुई किस तरफ संकेत करती है, पूर्व, पश्चिम, उत्तर या आकाश की ओर? तो देखिए चुंबकीय सुई जो है ये हमेशा उत्तर की ओर संकेत करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, श्वेत प्रकाश को नली में कैसे पैदा करते हैं? तो देखिए श्वेत प्रकाश को नली में पैदा करने का तरीका है तंतु को गर्म करके। नेक्स्ट क्वेश्चन, आइंस्टीन को नोबेल प्राइज किस कार्य पर मिला था? तो देखिए आइंस्टीन को नोबेल प्राइज जो है ये किस कार्य पर मिला था? तो इसका सही जवाब हो जाएगा प्रकाश वैद्युत प्रभाव पर। कब? तो उन्नीस सौ इक्कीस ईस्वी में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, विद्युत उत्पन्न करने के लिए कौन सी धातु का उपयोग होता है? तो देखिए विद्युत उत्पन्न करने के लिए इसमें यूरेनियम का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, आमतौर पर सुरक्षा फ्यूज लगाने के लिए प्रयोग होने वाला तार किस पदार्थ का बना होता है, यानी कि किस चीज़ का बना होता है? तो देखिए सुरक्षा फ्यूज लगाने के लिए जो तार होता है ये टीन और शीशे की एक मिश्र धातु से बना होता है। इंपॉर्टेंट प्रश्न है, इसको ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, दो उत्तरोत्तर श्रृंग अथवा दो उत्तरोत्तर गर्त के बीच की दूरी को क्या कहते हैं? तो आप सभी जानते हैं तरंग दैर्ध्य बोला जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, ध्वनि का वायु में वेग अनुमानतः कितना होता है? तो ये 330 मीटर प्रति सेकंड होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, प्रकाश विकिरण की प्रकृति होती है। तो देखिए प्रकाश विकिरण की प्रकृति जो है ये तरंग एवं कण दोनों के समान होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, आकाश नीला लगता है क्योंकि? तो देखिए आकाश नीला लगता है क्योंकि लघु तरंग दीर्घ तरंगों की अपेक्षा वायुमंडल द्वारा अधिक प्रकीर्ण होती है, इसीलिए आकाश नीला प्रतीत होता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन, पानी का घनत्व अधिकतम होता है 100 डिग्री सेल्सियस पर, 4 डिग्री, 0 डिग्री या माइनस चार डिग्री सेल्सियस पर। तो देखिए पानी का घनत्व अधिकतम होता है 4 डिग्री सेल्सियस पर, बी ऑप्शन बिल्कुल सही जवाब है। नेक्स्ट क्वेश्चन, 50 डिग्री सेल्सियस का मान फ़ारेनहाइट स्केल में क्या होगा? तो देखिए निकालने के लिए बताया था फ़ारेनहाइट बराबर होता है nine C upon five plus thirty two. तो देखिए आपको सी के स्थान पर 50 रखना है, तो 9 गुना 50 और बटे पाँच प्लस बत्तीस, तो 5 से 50 को काटेंगे 10, यानी कि 10 गुना 9 करेंगे 90, 90 में 32 जोड़ेंगे तो 122 डिग्री फ़ारेनहाइट होगा, जो कि ऑप्शन बी में दिया गया है 122 डिग्री फ़ारेनहाइट। नेक्स्ट क्वेश्चन, वर्षा की बूंद गोलाकार आकृति का कारण क्या है? तो ये पृष्ठ तनाव है। नेक्स्ट क्वेश्चन, महासागर में ऊंची जल तरंगें कैसे आती है? तो देखिए ये चंद्रमा से आती है, ज्वार भाटा जो होता है, याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, जब एक पत्थर को चांद की सतह से पृथ्वी पर लाया जाता है तो क्या होगा? तो देखिए किसी भी वस्तु का जो है हमेशा भार बदलता है, द्रव्यमान नहीं बदलता है, वही रहता है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका भार बदल जाएगा परंतु द्रव्यमान नहीं बदलेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, सौर ऊर्जा निम्न में से किससे प्राप्त होती है? तो आप सभी जानते हैं सूर्य के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन, सूर्य पर ऊर्जा का निर्माण होता है। तो देखिए सूर्य पर ऊर्जा का निर्माण नाभिकीय संलयन द्वारा होता है। और एक पूछा जाता है परमाणु बम किस सिद्धांत पर कार्य करता है? तो यह नाभिकीय विखंडन के सिद्धांत पर कार्य करता है। प्रथम भारतीय उपग्रह आर्यभट्ट को कब छोड़ा गया था? तो ये छोड़ा गया था 19 अप्रैल 1975 को। नेक्स्ट क्वेश्चन, वर्ष दीर्घतम होता है। तो देखिए वर्ष जो है ये प्लूटो पर दीर्घतम होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, सूर्य के प्रकाश का धरती की सतह पर पहुंचने में लगने वाला समय लगभग कितना है? तो आप सभी जानते हैं ये होता है 8 मिनट 30 सेकंड, यानी कि साढ़े आठ मिनट। तो देखिए साढ़े आठ मिनट के करीब आपका ऑप्शन सी में है, यानी कि सी ऑप्शन बिल्कुल सही जवाब है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से कौन सी धातु अर्धचालक के रूप में प्रयोग होती है? तो ये धातु है क्या, याद रखना है जर्मेनियम है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन चला जाएगा किसके साथ, बी के साथ चला जाएगा जर्मेनियम। तो बी ऑप्शन हमारा बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। तो फ्रेंड्स देखिए आज के सेशन में हम तो आपको लाइक करने के लिए नहीं बोल सकते हैं, फिर भी अगर आप लोगों को सेशन अच्छा लगा हो तो सेशन को ज़रूर लाइक कीजिएगा। कल से आपको पीडीएफ ऐसा नहीं मिलेगा, सही कर दिया जाएगा। तो आज के लिए इतना ही, तब तक के लिए जय हिंद।